गावह विश्वस्य मातरः। न हिंदू की, न मुसलमान की, न सिख की, न ईसाई की, न भारत की, न पाकिस्तान की, समस्त चराचर जगत की जो माँ है वो है गाय माता। और मेरे भाई बहनों, गाय माता सबसे पहली माँ है। क्यों है? इसके पीछे कारण है, क्योंकि इस संसार को मेरे भाई बहनों माँ शब्द दिया ही गाय माता ने है। अगर गाय माता नहीं होती तो ये माँ शब्द इस ब्रह्मांड को मिल ही नहीं पाता। तो कैसे एक माँ शब्द प्रकट हुआ, ध्यान से सुनिएगा। शास्त्रों में मेरे भाई बहनों एक प्रसंग आता है कि जब एक बार गौ माता की प्रेरणा से ब्रह्मा जी सृष्टि की रचना कर रहे थे, तब उन्होंने एक शुद्ध चित्त पुरुष बनाया जिसको हम आज ब्राह्मण कहते हैं, और दूसरी गाय माता बनाई। मेरे भाई बहनों, गाय माता और ब्राह्मण दोनों बनाए, लेकिन सृष्टि आगे नहीं बढ़ पा रही है क्योंकि दोनों मौन है, बोल नहीं रहे हैं। अब मौन रहेंगे तो सृष्टि आगे कैसे बढ़ेगी? कई समय इस तरह से बीत गया। आखिरकार गौ माता ने विचार किया कि मौन भाव से तो सृष्टि आगे बढ़ेगी नहीं, सृष्टि को आगे बढ़ाना है तो उसके लिए वाणी को मुखरित करना पड़ेगा। इसलिए मेरे भाई बहनों, गाय माता ने कृपा की और हम्बाराव किया, प्रणव घोष किया, माँ, और सदा सदा के लिए चुप हो गई। तो मेरे भाई बहनों, इस संसार को पहला शब्द मिला माँ, और वो माँ शब्द मिला गाय माता से। इस संसार में माँ शब्द से पहले कोई शब्द आया ही नहीं है। और अगर आपको शास्त्रों की बात समझ में नहीं आवे तो मैं आपको थोड़ी व्यवहारिक भाषा में समझा दूं। देखो मेरे भाई बहनों, अगर किसी शेरनी का बच्चा जन्मता है तो जन्म के बाद वो दहाड़ता है, हथनी का बच्चा जन्म के बाद चिंगाड़ता है, घोड़ी का बच्चा जन्म के बाद हिन हिनाता है, और बकरी का बच्चा मेरे भाई बहनों जन्म के बाद मी मी आता है। अगर कुतिया का बच्चा हो जाए तो जन्म के बाद भोगता है, गधी का बच्चा जन्म के बाद रेखता है। अगर भैंस का बच्चा जन्म में तो जन्म के बाद वो सोता है, और माताओं के बच्चा जन्मे तो जन्म के बाद रोता है। नहीं रोवे तो डॉक्टर थप्पड़ मार के रुलाते हैं। लेकिन गाय माता जी के जब बछड़ा बछिया होंगे, न मेरे भाई बहनों वो दहाड़ेगा, न वो चिंगाड़ेगा, न वो मी मी आएगा, न वो हिन हिनाएगा, न वो रेकेगा, न वो भोकेगा, न वो रोएगा, न वो सोएगा। वो होते ही सबसे पहले क्या कहेगा? माँ। यानी ये सिर्फ मेरी नहीं, सारे चराचर जगत की माँ है गाय माता। इसलिए संसार में सबसे पहले माँ गाय माता को बताए हैं। लेकिन मेरे भाई बहनों, आज ऐसे ही गाय माता जी को हम पशु समझ गए हैं, जानवर समझ गए हैं, और उनके साथ जानवरों जैसा या फिर कहें कि जानवरों से भी बदतर व्यवहार करने लग गए हैं।
आज जितनी कदर अन्य जानवरों की है उतनी भी गाय माता की नहीं है, क्योंकि हमारी सोच बन गई है कि गाय माता जी जानवर है। पर याद रखना मेरे भाई बहनों, इंसान की सोच कुछ भी हो सकती है, लेकिन सत्य हमेशा एक होता है। और सत्य यह है कि गाय माता कोई जानवर नहीं, गाय माता जी जान है हिंदुस्तान की। गाय माता कोई पशु नहीं, प्राणी नहीं, बल्कि प्राण है, वैदिक धर्म की शुद्ध पहचान है। और पूर्ण सत्य हम जानना चाहें तो गाय माता देवताओं की भी इष्ट है और अवतारों की भी भगवान है।